किसी शायर ने लिखा है कि बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है, बड़ी ऊंची इमारत हर घड़ी खतरे में रहती है। लेकिन इस शायरी से अलग नवी मुंबई के शिल्पकार और महाराष्ट्र के दिग्गज नेता ganeshnaik एक ऐसे नेता हैं जो अपनी सोच से, अपने कार्यों से और अपने संपर्कों से सदा बुलंदियों पर बने हुए हैं, सदा सबके लोकप्रिय और चहेते बने हुए हैं। एक सामान्य मजदूर नेता के तौर पर राजनीतिक बुलंदी का सफर शुरू करने वाले ganeshnaik ने सन 2000 के बाद जब विधायक की पारी प्रारंभ की, तब एमआईडीसी में न्याय के लिए उठने वाली उनकी आवाज विधानसभा तक बुलंद होने लगी और अब तक गूंज रही है। श्रम मंत्री, एक्साइज मिनिस्टर, अपारंपरिक ऊर्जा मंत्री और ठाणे जिले के पालक मंत्री समेत तमाम जिम्मेदारियां बखूबी निभाकर उन्होंने नवी मुंबई का नाम महाराष्ट्र की राजनीति में हमेशा अगले पायदान पर रखा। नवी मुंबई को विकास की बुलंदी पर ले जाने का श्रेय भी पूरी तरह ganeshnaik के नाम है। सीमेंट की सड़कें, 24 घंटे पानी, खूबसूरत उद्यान एवं तालाब, आधुनिक डंपिंग ग्राउंड, आधुनिक एसटीपी प्लांट, मनपा का भव्य मुख्यालय जैसे तमाम ऐसे उपक्रम हैं जिनकी संकल्पनाओं के पीछे लोक नेता ganeshnaik की दूरदर्शी सोच साफ झलकती है। नवी मुंबई को सिडको ने भले बसाया, लेकिन सुविधाओं के जरिए नवी मुंबई को संवारने का असली श्रेय भी ganeshnaik को जाता है। इसीलिए तो उन्हें नवी मुंबई का शिल्पकार कहते हैं। 1993 के दौर में मुंबई बम ब्लास्ट के बाद हुए सांप्रदायिक दंगों से जब सारी मुंबई और महाराष्ट्र जल रहा था, तब नवी मुंबई में अमन, चैन और शांति का माहौल था। दरअसल ganeshnaik कहते हैं कि मुझे न हिंदू दिखता है न मुसलमान दिखता है, मेरी नज़र में तो हर शख्स इंसान दिखता है। यह सच है कि सर्वधर्म समभाव की उनकी इसी सोच ने हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, दलित और जैन समेत हर कम्युनिटी को अपने साथ जोड़े रखा और इसी का परिणाम रहा कि नवी मुंबई में हरदम अमन और शांति कायम रही। उनकी दूरदर्शी सोच और विजन से सिंचित और विकसित होकर नवी मुंबई आज महाराष्ट्र का नंबर 1 और भारत का तीसरा सबसे सुंदर शहर बन सकी है। हर तबके के उत्थान का प्रयास, गांवठानों का विस्तार, जर्जर इमारतों का पुनर्विकास।
Free hold Navi Mumbai, slum development जैसे तमाम ऐतिहासिक पहल उनके नाम हैं। विद्यार्थियों के लिए सराव परीक्षा, युवाओं के लिए मेगा जॉब फेयर और आम जनता की शिकायतों के समाधान के लिए जनता दरबार ganeshnaik के वो प्रयास हैं जिसे अब महाराष्ट्र के कई बड़े नेता अपनाने लगे हैं। जनता के हर दुख तकलीफ में खड़े रहना, नए उपक्रमों को आगे बढ़ाने में मदद करना और सबके साथ मधुरतापूर्ण व्यवहार करना उनकी आदत है। इस छवि के चलते ही ganeshnaik आज सबके चहेते लोक नेता हैं। निरंतर 40 सालों से जनता की सेवा में तत्पर ganeshnaik आज ऐरोली के विधायक के तौर पर कोरोना काल में भी जान का जोखिम लेकर निरंतर काम कर रहे हैं ताकि नवी मुंबईकर स्वस्थ रहें, खुशहाल रहें। आज वे पालक मंत्री नहीं हैं, लेकिन लॉकडाउन में बेसहारा हो चुकी जनता को जिस तरह उन्होंने पालक बनकर संभाला, राशन पहुंचाया, उपचार सुविधाओं के लिए लड़ाई लड़ी, उससे वे नवी मुंबईकरों के दिलों में बस गए हैं और इसीलिए सब उन्हें जन्मदिन की दुआएं और बधाइयां दे रहे हैं और बैनरों पर लिख रहे हैं हैप्पी बर्थडे दादा। Bureau report, tv1india।
Latest update और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।